गर्मी में अपनी बोडी को कूल-कूल रखना चाते हैं तो भाईया साथ आयरुवेदिक हर्ब्स आपको बहुत फायदा देंगे देख रहे हैं आप जीवन अईरुवेदा चली बता देते हैं कौन से हैं वो नाम है मेरा मेगा फर्मा वीडियो आखर तक जरूर देखें क्योंकि गर्मिया तो शुरूरी हो चुकी है गर्मी आ चुकी है दोस्तो फूलर और एयर कंडिशन में समय बिता कर गर्मी को कम करना सहत के लिए बहुत नुकसान देख है ये शरीर से सारा पानी सोख लेती हैं, लेकिन हमें इंस्टन्ट राहत देने के लिए ये सही रहती हैं, लेकिन वैसे ये शरीर को काफी नुकसान पहुचाती है, गर्मियों के दौरान पेट में संक्रमन, ही स्ट्रोक, स्किन बर्ण जो ऐसी प्रॉब्लम्स आम हैं, लेकिन लेकिन के लावा शरीर को डीटॉक्सिफाई करता है, और गर्मियों के दौरान पित्त दोश से निपटने में बहुत मदद करता है, अलोवेरा, अलोवेरा भी बहुत ज़्यादा पहुचाता है गर्मियों में, संबन से लेकर ये आपकी स्किन की बहुत सारी प्रॉब्लम् सभी में इस्तिमाल होते है, ये आपके मेटबॉलिजम को बढ़ा देती है, इसके सेवन से शरीर की गर्मी बैलन्स रहती है, आप चाहें तो खाने में या फिर चाय में इलाईची डाल कर भी इसका सेवन कर सकते हैं, तुलसी, तुलसी तो भाई हम सब की प्यारी है, ये बह आपको क्लीन कर देगी, डिटॉक्सिफाइ कर देगी, आपका शरीर साथी शरीर को ठंडा भी रखेगी, आप तुलसी का इस्तिमाल चाहें तो चाय के रूप में कर ले, या तुलसी का आप काढ़ा बना के भी इसका सेवन कर सकते हैं, मुलेची, मुलेची को चबा कर आप गले में ठंड़क महसूस कर सकते हैं, या गर्मी और प्रदूशन के कारण आपके गले में जो जलन होती है उसे खत्म करती है, मुलेची को डंडी को इसकी डंडी को चबा कर इसका सेवन कर सकते हैं, नहीं तो आप इससे पाउडर की फॉर्म में पानी में मिला कर भी ले सकत हैं, अब चाएं तो चाए में भी इसको डाल सकते हैं, जादा गर्मी में रहने से हीट स्ट्रोक और डिहाइडरेशन हो सकता है, ये अनहेल्दी होता है, क्योंकि ये शरीर में पित्त दोश पैदा करता है, फिर आपका मेटबॉलिजम भी कमजोर होता है, इसलिए हमारी सला है, क्योंकि आप घर्मी के मौसं में अपने दिमाग और शरीर दूनों को ठंडा रखें, अगर जरूरी हो तब भी आप घर से बाहर निकलें, बिना बाद की तफरी बाजी के लिए घर से बाहर ना निकलें, वो भी गर्मियों के मौसम बें, और ठंडा रखना है शरीर को, तो ये जड़ी पूटियाप इस्तिमाल कर सकते हैं, देख रहे हैं जीवन अरवेदा, नमस्कार